हेलो स्टूडेंट्स, मैं Vishal Gupta आपका टीचर। आज मैं आपको class 11 subject statistics for economics के chapter number 5 presentation of data textual and tabular presentation को करवाने जा रहा हूं। हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा क्या होता है। Presentation of data means exhibition of the data in such a clear and attractive manner that these are easily understood and analyzed. There are many forms of presentation of data, of which the following three are all well known. पहला है टेक्सचुअल और डिस्क्रिप्टिव प्रेजेंटेशन, दूसरा Tabular प्रेजेंटेशन, तीसरा डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन। मतलब क्या है प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा का कि उसको शो करना इस तरीके से कि क्लियर और अट्रैक्टिव मैनर में वो ईजिली अंडरस्टैंड, अंडरस्टूड और एनालाइज किया जा सके, ताकि मतलब हम डाटा को इस तरीके से शो करें कि वो अट्रैक्टिव तो साथ के साथ हो ही, बट साथ के साथ इजीली अंडरस्टैंड भी किया जा सके और उसके आगे एनालिसिस भी हम कर सकें। डाटा को प्रेजेंट करने के तीन तरीके मेजरली हैं। पहला है टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन, दूसरा Tabular, तीसरा डायग्रामेटिक। तो इस चैप्टर में पहला और दूसरा हम डिस्कस करेंगे, textual and tabular. Diagrammatic presentation हम नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं अब टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन में। चलिए students, so textual presentation, in textual presentation data are a part of the text of the study और a part of the description of the study matter, subject matter of the study. Textual presentation एक पार्ट है उस टेक्स्ट ऑफ स्टडी का जिसको डिस्क्राइब किया गया है सब्जेक्ट मैटर के रूप में। Such a presentation is also called descriptive presentation of the data. This is the most common form of presentation when the quantity of data is not so much large. जब क्वांटिटी ऑफ डाटा बहुत ज़्यादा लार्ज नहीं है तब हम उस तरीके से प्रे-, अ, टेक्सचुअल तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं। बट इसका एक सीरियस ड्रॉबैक ये है कि that one has to go through the entire text. आपको उसके एक एनालिसिस करने के लिए या उसको अंडरस्टैंड करने के लिए या किसी कंक्लूजन पे पहुंचने के लिए उनकी सारी फिगर्स को पढ़ना पड़ेगा, पूरे इन-, अ, अपने इंटायर टेक्स्ट को पढ़ना पड़ेगा ताकि आप उसके फिगर्स को अच्छ-, अंडरस्टैंड कर सको या स्टडी कर सको। इसको मैं आपको दो छोटे-छोटे एग्जांपल्स के रूप में बताता हूँ, क्योंकि हमने पहले ही बात की है कि टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन स्मॉल डाटा के साथ होता है। मैं कह रहा हूँ कि class 11th में Commerce के 40% स्टूडेंट्स पास हुए हैं, ठीक है, एंड साइंस के 30% पास हुए हैं एंड आर्ट्स के रिमेनिंग। तो ये तो एक टेक्सचुअल था, यहाँ तो छोटा सा पार्ट था, ये इसको आप इसको प्रेजेंट कर सकते हो। उसी तरीके से अगर मैं बात करूं कि एक ऑफिस में, आपके स्कूल में जो टीचर्स हैं, आज साइंस के टीचर, टीचर्स अटेंडेंस, टीचर्स की अटेंडेंस की मैं बात करूं, ठीक है जी, तो साइंस के मान लीजिए 30% या फिगर की बात करें और 14 टीचर्स प्रेजेंट हैं, ठीक है, और Commerce के 40% प्रेजेंट है, आउट ऑफ टोटल में से सेट 15 प्रेजेंट है and remaining for other staff.
ठीक है जी। तो ये तो हमारा छोटा सा डाटा है, इसको तो हम इस तरीके से टेक्सचुअल में प्रेजेंट कर सकते हैं और किसी को पूरा समझने के लिए सिर्फ इतना समझने की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी ना, उसको तो पूरा रीड करना पड़ता है। यहाँ तो छोटा वो रीड कर लेगा, लेकिन बहुत बड़ा जहाँ डाटा होगा, जैसे आपके सारे स्कूल के बच्चों का डिटेल की अटेंडेंस रजिस्टर बनाना हो या आपको उसके पास के रिजल्ट बनाना हो, तो आपको वो टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन में नहीं कर पाओगे। ये इसका सीरियस ड्रॉबैक है। तो उसके बाद हम डिस्कस करेंगे अब Tabular फॉर्म है। Tabular फॉर्म को हम सिंपल लैंग्वेज में यदि मैं कहूँ तो एक form of table. A statistical table is a systematic presentation of the data in columns and row. Vertical dissection of the table is known as column. ठीक है, वर्टिकली जब हम बात करते हैं वन टू थ्री इस तरीके से, तो इस तरीके से आ जाएगा तो वो कॉलम हो जाएंगे, इस तरीके से वो क्या आ जाएंगे हॉरिजॉन्टल में रो। वर्टिकल डाइसेक्शन को हम क्या बोलेंगे, कॉलम्स, और हॉरिजॉन्टल डाइसेक्शन को हम क्या बोलेंगे, रोज। राइट स्टूडेंट्स, तो ये फर्स्ट रो फॉर एग्जाम्पल, ये first row, second row, third row, fourth row, ठीक है, राइट जी। उसके बाद हम बात करेंगे कंपोनेंट ऑफ टेबल क्या होते हैं। टेबल नंबर, उसका एक टेबल नंबर मैंने नीचे एग्जांपल भी दी है, आप इसको भी देख सकते हो। पहले तो एक टेबल नंबर जरूर होना चाहिए, दूसरा उस टेबल का एक टाइटल गिवन होना चाहिए। तो नीचे यदि हम टेबल की एग्जाम्पल देखें तो टेबल नंबर फॉर एग्जाम्पल आपको बहुत सारे टेबल्स में प्रेजेंट करना है, तो टेबल नंबर वन, टाइटल उसका दे दो, number of students present, date दे दो, और उसका जो हेड नोट है, फिर उसके बाद हेड नोट मेन उसके कंटेंट क्या कहना चाह रहा है, स्टब्स मतलब उसके जो स्मॉल स्मॉल छोटे छोटे आगे रोज के या कॉलम के आगे पार्ट्स बनाने हैं तो वो स्टब्स होते हैं। कैप्शन में आपने कोई इंपॉर्टेंट चीज़ स्टार लगा के या कुछ और तरीके से कोई शो करना चाहते हो तो वो बॉडी और फील्ड, बॉडी और फील्ड का मतलब है जो मेन कंटेंट है, तो इसमें क्या आएगा, main content, right students, main content होगा, उसको बॉडी फील्ड और या फील्ड कहा जाएगा। फुट नोट का मतलब जहां टेबल आपका कंप्लीट हो रहा है वहां नीचे हम जो फुट में, मतलब जहां टेबल खत्म होने के लास्ट में हम जो नोट देते हैं that is called foot note. उसके बाद सोर्सेज, सोर्सेज का मतलब कि वो कौन सा जगह है जहां से हमने वो ये डाटा कलेक्ट किया हुआ है, राइट स्टूडेंट्स। तो कंपोनेंट ऑफ टेबल में सबसे इंपॉर्टेंट पहली बात क्या है कि आपका एक टेबल नंबर होना चाहिए, टेबल को एक नंबर देना है जैसे यहाँ नीचे एग्जाम्पल में दिया है। दूसरा एक सूटेबल टाइटल होना चाहिए, हेड नोट होना चाहिए। उसके बाद उसके स्टब्स, अगर कॉलम्स ज़्यादा बन रहे हैं या रोज ज़्यादा, उसके अगर उसके आगे स्टब्स बना सकते हैं हम। तो कैप्शन का मतलब अगर आपने कुछ उसको हाईलाइट करना है तो कैप्शन के रूप में उसको हाईलाइट कर सकते हो, और बाकी रिमेनिंग पार्ट ये जो रह जाएगा ये बॉडी और फील्ड को दिया जाएगा। फुट नोट में मैंने आपको बता दिया कि जहां भी आपका टेबल कंप्लीट हो रहा है उसके नीचे अगर कोई आप अदर इंफॉर्मेशन के रूप में आप दे रहे हो तो वो क्या बन जाएगा, फुटनोट। और सोर्सेज की ये डाटा आपको कहाँ से कलेक्ट किया है, राइट स्टूडेंट्स। तो ये था कंपोनेंट ऑफ टेबल और टेबल की एक एग्जांपल। अब हम आगे बात करते हैं guidelines for the construction of a table. Students ये बहुत इजी पोर्शन है। गाइडलाइंस मतलब कि हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है टेबल को बनाने के लिए, या features of a good table. ये जो पॉइंट्स गिवन है ये अपने आप में सेल्फ एक्सप्लेनेटरी पॉइंट्स हैं। इसको आगे ज़्यादा डिटेल में मतलब इतना डेप्थ में समझने वाली इतनी कोई बात नहीं है। ईजिली सेंटेंसेस बना के आप इसको आगे एक्सप्लेन भी कर सकते हो। Title as compatible with the objective of the study, तो उस टेबल को एक कंपेटेबल टाइटल देना है जो related to suitable for the study. ठीक है, आप बात कर रहे हो स्टूडेंट्स के अटेंडेंस की, तो आप उनको टेबल का जो नाम है या उसका हेड होगा या टाइटल होगा उसको भी वही नाम दोगे ना, आप किसी और नाम से तो प्रेजेंट नहीं करोगे। आपने दे दिया, आपने हेडिंग दे दिया कि number of students of class seventh और डाटा आप दे रहे हो ड्राइंग के क्लास के बच्चों का, तो ये दो चीज़ें अलग-अलग होती हैं। जो जिस तरीके का आपका कंटेंट है टेबल के उससे रिलेटेड ही आपका टाइटल होना चाहिए। दूसरा कंपैरिजन, इस तरीके से टेबल बनाना है कि रोज एंड कॉलम इस तरीके से प्रेजेंट हो कि एक क्लास का दूसरे क्लास के साथ, एक पोर्शन का दूसरे पोर्शन के साथ यदि कंपैरिजन बनाना हो तो वो ईजिली किया जा सके। स्पेशल एम्फेसिस, यदि आप किसी चीज़ पे स्पेशल एम्फेसिस या जोर देना चाहते हो तो उसको आप हाईलाइट भी कर सकते हो। आइडल साइज का मतलब है ऑप्टिमम साइज, मतलब ना ही बहुत ज़्यादा लार्ज ना ही बहुत ज़्यादा स्मॉल। बहुत ज़्यादा लार्ज होता है तो वो कॉम्प्लिकेट हो जाता है, स्मॉल होता है तो उसको पढ़ने में या कोई उतना मेहनत करने पर उसकी ज़रूरत नहीं है। स्टब्स का मतलब है उसके स्मॉलर पार्ट्स अगर रोज़ या कॉलम में आपको चाहिए तो स्मॉलर पार्ट्स भी आप उसके इनबिल्ड कर सकते हो। Use of zero, less lesser of the zeros होने चाहिए, क्योंकि जितने ज़्यादा जीरो होंगे वो ज़्यादा आपकी कन्फ्यूजन बढ़ाएगा। ठीक है जी। हेडिंग्स, हेडिंग्स देना प्रॉपरली बहुत ज़रूरी है। फुटनोट मैंने आपको पहले भी समझाया कि जहां टेबल आपका कंप्लीट हो रहा है वहां आप फुटनोट दोगे। तो एब्रीवेशंस, एब्रीवेशंस क्या होती हैं? एब्रीवेशंस कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम अपनी मर्जी से जैसे मर्जी एब्रीवेशन इंग्लिश में लिखने के वक्त कर लेते हैं, पर वैसा नहीं करना। सपोज एब्सेंट को तो आप ऐसे प्रेजेंट कर दोगे, प्रेजेंट को आप ऐसे शो कर दोगे, ठीक है, बट कुछ आपके मन में क्या चल रहा है तो उस तरीके से आप ज़्यादा एब्रीवेशन ना चलो, क्योंकि जो एब्रीवेशन आपने बनाई है हो सकता है वो दूसरा कोड डिकोड ना कर पाए तो वो समझने में दिक्कत आएगी। और लास्ट में टेंथ है इसका सोर्स ऑफ डाटा, कि कहाँ से ये डाटा कलेक्ट किया है उसके बारे में आपको ये जानकारी देनी चाहिए। और साथ में अब हम आगे डिस्कस करेंगे merits of the tabular presentation. Tab, tabular presentation के क्या मेरिट्स हैं। पहला है सिंपल एंड ब्रीफ प्रेजेंटेशन होनी चाहिए, इसमें कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं होनी चाहिए। इट फैसिलिटेट्स कंपैरिजन, ये कंपैरिजन करने में भी हेल्प रहता है। दूसरा एनालिसिस भी ईजी हो जाते हैं और उसके साथ highlights characteristics of the data, तो सारे डाटा के करेक्टरिस्टिक्स को वो हाईलाइट करता है। और उसके साथ साथ ये इकोनॉमिकल है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों चीज़ें आप एक पेज में या एक टेबल पे, टेबल मतलब एक पेपर पे एक ये ऐसे टेबल बना के आप उसको डिस्क्राइब कर सकते हो, जिससे आपके स्टेशनरी भी बचेगी और बहुत सारे पेजेस भी बचेंगे, तो ये इकोनॉमिकल रहता है, टाइम भी बचता है, राइट स्टूडेंट्स। तो ये था आपका मेरिट्स ऑफ टेबुलर प्रेजेंटेशन। अब हम बात करेंगे काइंड्स ऑफ टेबल्स की। सो काइंड्स ऑफ टेबल किस तरीके के टेबल होते हैं? पहला है अकॉर्डिंग टू द पर्पस, दूसरा है अकॉर्डिंग टू द ओरिजिनलिटी और तीसरा है अकॉर्डिंग टू द कंस्ट्रक्शन। तो आगे इसको आ, फिर सब पार्ट्स में बांटा हुआ है। सबसे पहले अकॉर्डिंग टू पर्पस की बात करें तो जनरल पर्पस, दूसरा special purpose. According to originality की बात करें तो ओरिजिनल, तो दूसरा डिराइव्ड। डिराइव्ड है ये, हाँ ओरिजिनल का यही कहीं ये ना समझना कि ये डुप्लीकेट है या जिसको हम जाली बोलते हैं, नकली, ये ऐसा नहीं है। ओरिजिनल एंड डिराइव्ड, ये मैं आगे एक्सप्लेन करके दूंगा आपको। उसके बाद अकॉर्डिंग टू कंस्ट्रक्शन में पहला सिंपल, फिर कम्प्लेक्स। कम्प्लेक्स में आगे मतलब दो कॉलम, तीन column, double, treble and manifold columns के साथ या रोज के साथ आगे बन जाएगा, राइट स्टूडेंट्स। चलिए अब हम आगे बात करते हैं जनरल पर्पस टेबल क्या होता है। इन सबको अब मैं एक एक करके एक्सप्लेन करता हूँ। General purpose table is that table which is general use, it doesn't serve any specific purpose. ये जैसे सुबह अटेंडेंस का रजिस्टर बनाना है, अ, क्लास वाइज, तो वो क्या होगा, एक जनरल पर्पज है, ये रोज बनता है, इसमें कोई नई चीज़ नहीं है। Special purpose table is that table which is prepared with a specific purpose in mind. For example, आपके स्कूल के बच्चे ओलंपियाड जीत के आए हैं, आपके स्कूल के बच्चे कोई फंक्शन जी-, अ, में पार्टिसिपेट कर रहे हैं या किसी कंपटीशन को जीत के आए हैं, उसका डाटा अलग से बनाना टेबल और फॉर्म में, तो वो क्या हो जाएगा, special purpose. Original table, original table का यहाँ मतलब है in which data are presented in the same form and manner in which are collected. जिस तरीके से वो कलेक्ट किया गया है रॉ डाटा, उसी को ही उसी वे में प्रेजेंट करना, उसको हम क्या बोलेंगे, ओरिजिनल टेबल। और दूसरा उसके साथ डिराइव्ड टेबल। डिराइव्ड टेबल है, uh, is the table in which data collected is converted into ratios और percentages and then presented. यहाँ ओरिजिनल और डिराइव्ड डाटा को प्रेजेंट करने का मैं तरीका आपको बताता हूँ एक एग्जांपल के रूप में। ओरिजिनल और डिराइव्ड, फॉर एग्जांपल मैं ये कह रहा हूँ हमारे पास कॉमर्स के प्लस वन क्लास के हमारे पास बॉयज़ कितने हैं, बॉयज़ मैं कह रहा हूँ थर्ट एटी हैं और गर्ल्स कितनी हैं, ट्वेंटी हैं, तो टोटल कितना हो गया हंड्रेड। तो सपोज डिराइव्ड में हम इसको क्या करेंगे, ये तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आ गए ना, एक्चुअल फिगर्स आ गई ना, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ये हमने जो काउंटिंग हमारे रजिस्टर के बेसिस पे, एडमिशन के बेसिस पे थी, वो हमने काउंट कर लिए। और यहाँ पे अगर हमने डिराइव्ड का मतलब बॉयज़ कितने परसेंटेज हैं और गर्ल्स कितने परसेंटेज हैं, ठीक है, तो उस तरीके को परसेंटेज में ही प्रेजेंट करने को हम क्या बोलेंगे, ये डिराइव्ड टेबल आ गया, राइट स्टूडेंट्स। चलिए अब हम आगे डिस्कस करते हैं सिंपल या वन वे टेबल क्या होता है। Simple table is that table which shows only one characteristics of the data. For example number of students class wise, uh, in a college में कितने स्टूडेंट्स हैं, class wise eleven twelve B com B A पचास सत्तर तीस पचास, टोटल दो सौ हो गए। तो ये इस तरीके का जो डाटा है इसको हम क्या बोलेंगे, सिंपल या वन वे टेबल।
दूसरा डबल या two way table, it is that in which two characteristics of data are shown. दो तरह के कैरेक्टरिस्टिक शो किए जा रहे हैं, पहला बॉयज का और दूसरा गर्ल्स भी साथ में शो कर दिया। इसी टेबल का जो वन वे टेबल था उसको और आगे बाइफर्केट कर दिया हमने, अलग अलग रोज में बना दिया boys and girls, right students. तो ये टोटल उनका फिर वही रहेगा, मैंने इसी को ही आगे एक्सटेंड करके बनाया है ताकि आपको समझाना या आपके लिए समझना थोड़ा आसान हो जाए। उसके बाद treble table is that table which shows three characteristics of the data. तो यहाँ पे वन में था सिर्फ स्टूडेंट्स प्रेजेंट कर रहे थे, टू में हमने जेंडर के बेसिस पे आगे बाइफर्केट किया था, अब आगे रूरल एंड अर्बन का और बना दिया, मतलब number of students boys and girl, फिर रूरल एंड अर्बन उनका टोटल, फिर रूरल एंड अर्बन गर्ल्स का टोटल, फिर उन सबका टोटल, टोटल ए और टोटल बी को ऐड करके ये टोटल सी बन जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मतलब हम ये मोर देन टू हो गया, थ्री है ना यदि, तो ये क्या बन जाएगा आपका, तीन जगह पे हमने बाइफर्केट किया है, इसको आगे क्लासीफाई किया है, तो ये क्या हो गया ट्रेबल टेबल। तो अब हम आगे डिस्कस करते हैं इसका नेक्स्ट टाइप, वो है मैनीफोल्ड टेबल। सो मैनीफोल्ड जैसे कि नाम से ही क्लियर हो रहा है, manifold table is a one which shows more than three characteristics in the data. Number of students in a college, plus one, plus two, B com, B A, rural, urban, poor, rich, poor, rich. ठीक है, उस तरीके से हमने रूरल के आगे फिर और आगे बाइफर्केट कर दिया, poor rich, poor rich, poor family से आने वाले कितने हैं और रिच फैमिली से आने वाले कितने हैं। तो ये डिपेंड करता था हमारे क्या मैटर ऑफ स्टडी कि किस तरीके की स्टडी हम करना चाहते हैं, उनका इकोनॉमिकल स्टेटस देखने के लिए। तो इस तरीके से हमने उसको बांट दिया। तो ये कौन सा हो गया मैनीफोल्ड। इसी तरह बॉयज़ के साथ ये गर्ल्स का, फिर उसका टोटल नंबर तो आ ही जाएगा जैसे आना है उसको टोटल करते हुए, राइट स्टूडेंट्स। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। Classification of data and tabular presentation. Quanti-, qualitative classification on the basis of the qualitative characteristics, for example rural, urban, skilled, unskilled, etcetera. तो ये क्या गया उनकी क्वालिटी के बेसिस पे। पहला है जैसे टेबल की मैंने यहाँ लोकेशन बता दी, जेंडर के हिसाब से male, female, rural and urban. तो ये क्या क्वालिटी के हिसाब से, मतलब उनके फीचर्स के हिसाब से यदि हम बांट रहे हैं तो ये कौन सा क्लासिफिकेशन है, क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन में हमने टेबल को प्रेजेंट किया है। दूसरा क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन, जैसे कि नाम से पता चला सिर्फ क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स को शो कर रहा है। जैसे जीरो से दस मार्क्स लेने वाले कितने स्टूडेंट्स हैं, दस से बीस मार्क्स लेने वाले कितने स्टूडेंट हैं, बीस से तीस मार्क्स लेने वाले कितने स्टूडेंट्स हैं। ठीक है जी, अब हम आगे डिस्कस करेंगे तीसरा temporal classification of the data and tabular presentation according to time. So table क्या है, दो हज़ार आठ, दो हज़ार नौ, दो हज़ार दस। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स एक सौ एक, एक सौ आठ, एक सौ पंद्रह, राइट स्टूडेंट्स। तो ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स से हमारे इस तरीके से ये हमने टाइम पीरियड के हिसाब से बांटा है 2008, 2009 और 2010, राइट स्टूडेंट्स। तो जब हम क्वांटिटेटिवली बात कर रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे, tabular presentation according to time. तो ये मतलब हम टाइम के हिसाब से बांट रहे हैं ना, तो ये ईयर भी हो सकता है, मंथ भी हो सकता है, किसी भी तरीके से, यूरो, ठीक है जी। और ये ज़रूरी नहीं कि ये मंथ, डेज या ईयर में भी हो, ठीक है। क्वांटिटी के बेसिस पे अगर बात करें, पाँच मार्क्स लेने वाले कितने स्टूडेंट्स हैं, टेन मार्क्स लेने वाले कितने स्टूडेंट्स हैं, फिफ्टीन मार्क्स लेने वाले कितने स्टूडेंट हैं, उसकी फ्रीक्वेंसी की यदि मैं बात करूं तीन, तेरह, बारह, तो ये सारा तरीका का जो प्रेजेंटेशन है वो क्या बन जाएगा, टेम्पोरल टेबल टाइम के बेसिस पे, मतलब टाइम के बेसिस पे। ये एग्जांपल इस तरीके से मैं आपको समझा रहा हूँ। ये हमने मंथ लिया, ये number of days, number of days की बात कर ले, ये नंबर ऑफ डेज में पाँच दिन में कितने स्टूडेंट प्रेजेंट थे, दस दिन में कितने स्टूडेंट्स प्रेजेंट थे, पंद्रह दिनों में कितने स्टूडेंट्स प्रेजेंट थे, तो टाइम पीरियड के हिसाब से month, year and number of days. तो इस तरीके की प्रेजेंटेशन को हम क्या बोलते हैं, टेम्पोरल क्लासिफिकेशन, मतलब on the basis of time, year, month या नंबर ऑफ डेज के हिसाब से, राइट स्टूडेंट्स। अब हम बात करेंगे last spatial classification on the basis of place और लोकेशन। फॉर एग्जांपल स्पेटियल का मतलब यहाँ हम on the basis of location या ज्योग्राफिकली भी कह सकते हैं। Country US, UK, Japan, Russia, Australia, ये तो कंट्री के नाम है, हम उसको स्टेट वाइज भी ले सकते हैं, स्टेट वाइज, ठीक है, सिटी वाइज, ठीक है, एरिया वाइज, कुछ भी ले सकते हो आप। तो अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन कितने हैं वहाँ पे पढ़ने वाले, एजुकेटेड या एजुकेशन लेने वाले नंबर ऑफ पर्सनस की बात करें, स्टूडेंट्स की बात करें, यूएसए में इतने हैं, यूके में इतने हैं, जापान में पाँच हज़ार, रशिया में इतने और ये ऑस्ट्रेलिया में सेवन थाउजेंड, ठीक है। तो ये वाला जो classification of tabular, classification of data and tabular presentation है, ये क्लासिफिकेशन के टाइप आपने पिछले चैप्टर में भी पढ़े थे। क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन जो क्वालिटी के बेसिस पे है उसको टेबुलर फॉर्म में कैसे डालना है उसकी बात हम कर रहे हैं। क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन मतलब क्वांटिटी के बेसिस पे कैसे बांटना है, और उसके बाद टेम्पोरल में time period, year, months and number of days के हिसाब से कैसे बांटना है। और स्पेटियल क्लासिफिकेशन में मतलब उसको जियोग्राफिकली, जियोग्राफिकली हमने डाटा को किस तरीके से बांटना है, वो country wise, state wise, city wise या एरिया वाइज। स्टूडेंट्स ठीक है, इसी के साथ ये वीडियो कंप्लीट होती है, मेरा चैप्टर भी कंप्लीट हो गया है। आप मेरे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर और लाइक डेफिनेटली करें और अगले चैप्टर्स के लिए मेरी वीडियो देखते रहें। Thank you.